कीवा हेल्दी हनी स्थाई रूप से एकत्र किया जाता है जहां किसी भी रासायनिक उप्योग के बिना फूलों और पौधों की पैदावार होती है इसमें एंटिसेप्टिक एवं रक्त शोदक के गुण है ये सर्दी, खांसी और बुखार के उप्चार में उप्योग किया जा सकता है बाजार में बिखने वाली चीनी और गुड में हानी कारक रासायन होते है नेचिरोपैथी डॉक्टर शक्कर को श्वीद जहर मानते है इसलिए चीनी से बचें, मिथास के लिए शुद हनी का उप्योग करें और एक विश्मुक्च स्वात के अनुभव का आनंद लें कीवा हेल्दी हनी हमारे शरीर के लिए विभिन रूप से लाबदायक है सुबाग गर्म पानी के साथ एक चमच शहद वजन घटाने में उप्योगी साबित होता है ये मेटाबॉलिसम को बढ़ाने में मदद करता है जो वजन कम करता है सुखी खांसी के साथ साथ गीली खांसी के लिए शहद को सर्वशेष्ट घरेलू उपाय की रूप में जाना जाता है अनुसंधान ने ये दर्शाया है कि एक चमच शहद पीने से गले की खराश कम हो जाती है शहद में एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगर और एंटी ऑक्सिजन गुन होते हैं जिस कारण ये घावों के लिए उप्योग किया जा सकता है सदियों से लोगों ने नीन को प्रेड़ित करने के लिए शहद का उप्योग किया है कि वा हेल्दी हनी का एक चमच गर्म दूद के साथ मिलाएं शहद उर्जा की एक उतक्रिष्ट स्रोत के रूप में जाना जाता है इसमें प्राकृतिक अप्रसारिट चीनी मौजूद है जो सीधी खून में प्रवेश करती है और उर्जा की वृद्धी करती है इसकी मॉस्चराइजिंग और पौस्टिक गुनों की वज़े से शहद तोचा के लिए उप्योगी है शहद रूसी के लिए सबसे अच्छा प्राकृतिक घरीलू उपायों में से एक है याना केवल बालों को पोशन प्रदान करता है बल्कि उन्हें घने और रेश्मी भी बनाता है सेवन का तरीका सुबा सुबा कीवा हेल्दी हनी की एक चमबच के साथ शहद की गुनों का लाब उठाएं अपने धिमाग, शरीर और आत्मा को स्वस्त रखिए याद रखिए शहद का जमना प्राकृतिक है शहद को गरम पानी या धूप में रखकर तरल किया जा सकता है धन्यवाद